इस वीडियो में हम जानेंगे कि redmi के मोबाइल में call recording को delete कैसे किया जाता है। हमारे redmi के मोबाइल में जो ऑटोमेटिक call recording होता रहता है, उस call recording को हम कैसे delete कर सकते हैं, तो चलिए जानते हैं इस वीडियो के बारे में। तो redmi mobile mein call recording को delete करने के लिए सबसे पहले आपको फाइल मैनेजर को ओपन करना है और फाइल मैनेजर को ओपन करने के बाद यहाँ पर ऊपर आपको एक फाइल का आइकन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। और यहाँ पर आने के बाद आपको एम आई यू आई एक फोल्डर मिलेगा, तो आपको M I U I folder को ढूंढ लेना है और इसे ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको साउंड रिकॉर्डर का एक फोल्डर मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। और यहाँ पर आने के बाद आपको call recording का एक फाइल मिलेगा, इसे ओपन कीजिएगा तो आपके मोबाइल में जितने भी call recording हुए होंगे यहाँ पर आपको सभी मिल जाएगा। तो चूँकि हमें इसे delete करना है, delete करने के लिए आप यहाँ से बारी बारी से सेलेक्ट करके भी उसे delete कर सकते हैं। यहाँ पर नीचे delete है तो delete कर सकते हैं। तो यहाँ से बैक होते हैं और बैक होने के बाद हम इस फोल्डर को ही एक बार में delete कर देते हैं। delete करने के लिए आपको इस फोल्डर पर लॉन्ग प्रेस करना है। लॉन्ग प्रेस कीजिएगा तो यह फोल्डर सेलेक्ट हो जाएगा और नीचे आपको डिलीट का एक ऑप्शन मिलेगा, डिलीट पर क्लिक करना है और यहाँ से delete कर देना है, तो वह फोल्डर आपके मोबाइल से delete हो जाएगा। तो इस तरह से आप अपने redmi के मोबाइल में call recording को delete कर सकते हैं। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।